हेलो दोस्तों, मैं अंकित सिंह स्वागत करता हूं आपका Pragati Coaching Centre Almora में। दोस्तों आज मैं फिर से आपके लिए लेके आया हूं उत्तराखंड के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। जो आज का पहला प्रश्न है वो है, किस बुग्याल को जड़ी बूटियों की विशेषता के कारण सुरक्षा जय पार्क घोषित किया गया? ऑप्शन है आपका पवाली कांठा बुग्याल, औली बुग्याल, द्यारा बुग्याल या फूलों की घाटी। दोस्तों जो ये जड़ी बूटियों की विशेषता के कारण आपका सुरक्षित जय पार्क घोषित किया गया है वो आपका पवाली कांठा बुग्याल को घोषित किया गया है। और जो पवाली कांठा है ये आपका टिहरी जनपद और उत्तरकाशी, उत्तरकाशी जनपद दोनों में पड़ता है, दोनों के बॉर्डर में है, इसलिए दोनों जगह पड़ता है। कौन सा? पवाली कांठा बुग्याल दोस्तों। ठीक, जो औली बुग्याल है यह आपका चमोली जनपद में स्थित है, चमोली जनपद में। और जो द्यारा बुग्याल है ये कहाँ? उत्तर काशी जनपद में स्थित है। और जो फूलों की घाटी है ये कहाँ पर है? चमोली में। कहाँ? चमोली जनपद में। कौन सा? फूलों की घाटी। जो आज का दूसरा प्रश्न है वो है, सुयाल नदी किसकी सहायक नदी है? ऑप्शन है आपका पश्चिमी रामगंगा, सरयू नदी, कोसी नदी या गौला नदी। दोस्तों जो इस आपका सुयाल नदी है ये आपका कोसी नदी की सहायक नदी है। और कोसी नदी और सुयाल नदी के मध्य में जो आपका शहर बसा है वो अल्मोड़ा शहर बसा हुआ है। और बात करेंगे हम अगर सुयाल नदी की, तो सुयाल नदी के कहाँ पर? दाएं तट पर, दाएं तट पर आपका लाखू उड्डियार, उड्डियार स्थित है दोस्तों। और जो लाखू उड्डियार की खोज की थी ये मैंने आपको पहले भी बताया था, कब? 1968 में, उन्नीस सौ अड़सठ में किसने? एमपी जोशी द्वारा इसकी खोज हुई थी। किसकी? आपका लाखू उड्डियार की। और लाखू उड्डियार कहाँ? सुयाल नदी के दाएं तट पर स्थित है दोस्तों। ठीक, जो आज का तीसरा प्रश्न है वो है, उत्तराखंड सेवा निधि एवं पर्यावरण शिक्षा संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपका अल्मोड़ा, नैनीताल, श्रीनगर या रुड़की। दोस्तों जो उत्तराखंड सेवा निधि एवं पर्यावरण शिक्षा संस्थान है यह आपका अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। और अगर इसकी स्थापना की बात करेंगे तो कब हुई थी? 1987 में, उन्नीस सौ सतासी में इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों। जो आज का चौथा प्रश्न है वो है, मनोहर श्याम जोशी को किस उपन्यास के लिए 2006 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया? ऑप्शन आपका कुरु कुरु स्वाहा, कसप या क्याप। दोस्तों जो ये मनोहर श्याम जोशी हैं इनको 2006 में जो साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया वो क्या उपन्यास के लिए दिया गया। और जो इसकी इनने आपका रचना की थी, जो ये लिखा था, कब की, कब लिखा था? सन 2000 में, सन 2000 में। और जो आपका कुरु कुरु स्वाहा है ये आपका 1980 में इनने इस, इसको लिखा था। और जो कश्यप है ये उन्नीस सौ बयासी में इसको लिखा था। और अगर हम मनोहर श्याम जोशी की ही बात करते हैं तो इनका जन्म जो है आपका कब हुआ था? नाइन, उन्नीस सौ तैंतीस में, नाइनटीन थर्टी थ्री में इनका जन्म हुआ था। जन्म कहाँ हुआ था? राजस्थान के अजमेर जिले में जन्म हुआ था। परंतु जो ये मनोहर श्याम जोशी हैं ये कुमाऊं परिवार से बिलोंग करते थे दोस्तों। और अगर इनकी मृत्यु की बात करेंगे तो इनकी मृत्यु कब हुई थी आपका? तीस मार्च 2006 में इनकी मृत्यु हुई थी। किसकी? मनोहर श्याम जोशी की दोस्तों। जो आज का पांचवा प्रश्न है वो है बाराहोती मार्च योग दर्रे किसके मध्य स्थित हैं? ऑप्शन आपका चमोली पिथौरागढ़, चमोली उत्तरकाशी, चमोली तिब्बत या पिथौरागढ़ तिब्बत। दोस्तों जो ये आपका बाराहोती दर्रा है और मार्च योग दर्रा है ये आपका पिथौरागढ़ और चमोली के, के मध्य स्थित है। आपका जो पिथौरागढ़ और जो चमोली है इन दोनों को जो जोड़ती है वो कौन जोड़ती है? बाराहोती दर्रा हो गया, मार्च योग दर्रा हो गया, और भी दर्रे हैं जैसे आपका आपका हो गया आपका एक लातू धुरा हो गया, लातू धुरा, और एक आपका टोपी धुरा, टोपी धुरा। ये जो दो दर्रे और हैं ये भी आपका चमोली और पिथौरागढ़ को जोड़ते हैं दोस्तों। जो आज का छठा प्रश्न है वो है बद्रीनाथ मंदिर को किसने भूमि दान दिया था? ऑप्शन है आपका इष्टदेव, भूदेव, पद्मटदेव या सुभिक्ष राजदेव। दोस्तों जो ये बद्रीनाथ मंदिर को जो भूमि दान दिया था किसने दिया था? आपका पद्मट देव ने दिया था। ये आपका कत्यूरी, कत्यूरी शासक थे और इन्होंने अपने शासनकाल के पच्चीसवें वर्ष में आपका किसको, बद्रीनाथ मंदिर को भूमि दान दिया था दोस्तों। जो आज का अगला प्रश्न है वो है माधव सिंह भंडारी की मृत्यु किस नदी के तट पर हुई थी? ऑप्शन आपका सिंधु नदी, सतलज नदी, गंगा नदी या ब्रह्मपुत्र नदी। दोस्तों जो माधव सिंह भंडारी की मृत्यु हुई थी वो आपका सतलज नदी पर हुई थी। कौन से? सतलज नदी पे। और जो माधव सिंह भंडारी हैं ये किसके सेनापति थे दोस्तों? महिपति, महिपति शाह के, शाह के सेनापति थे। और जो महिपति के जो पुत्र थे वो कौन थे? आपका पृथ्वीपति शाह, पृथ्वीपति शाह इनके पुत्र थे। किसके? महिपति शाह के। और जो आपका माधो सिंह भंडारी है उन्होंने पृथ्वीपति शाह को भी संरक्षण दिया था। जो आज का आठवां प्रश्न है वो है उत्तराखंड से हिंदी में प्रकाशित प्रथम अखबार था। ऑप्शन है आपका अल्मोड़ा अखबार, द हिल्स, समय विनोद या गढ़वाल। आपका जो उत्तराखंड में हिंदी में प्रकाशित होने वाला जो प्रथम अखबार था वो कौन सा था दोस्तों? आपका समय विनोद था। और जो समय विनोद है ये कब प्रकाशित हुआ था आपका? एटीन, एटीन सिक्सटी एट में, अठारह सौ अड़सठ में इसका प्रकाशन हुआ था। और प्रकाशन और संवाद, संपादक की अगर इसकी बात करेंगे तो कौन थे? जयदत्त जोशी। कौन? समय विनोद के जयदत्त, जोशी जो हैं इसके संपादक भी थे दोस्तों। ठीक, जो आज का अगला प्रश्न है वो है, किस गीत में प्रत्येक पद को दो बार गाया जाता है? बाजूबंद, छपेली, कुलाचार या भगनौल। दोस्तों जो <clears throat> एक जो बाजूबंद लोकगीत है इसमें जो प्रत्येक पद को दो बार गाया जाता है दोस्तों। और जो बाजूबंद गीत है ये जौनसार क्षेत्र में गाया जाता है और पेड़ों के नीचे पे गाया जाता है। पेड़ों के नीचे पे बैठ के आपका बाजूबंद गीत गाया जाता है। और ये आपका एक नृत्य गीत है। कौन सा? नृत्य गीत, नृत्य गीत और प्रेम प्रसंग का एक नृत्य गीत है। किसका? प्रेम प्रसंग का, प्रसंग का एक नृत्य गीत है। ठीक, कौन सा? बाजूबंद दोस्तों। जो आज का अगला प्रश्न है वो है, राज्य में चतुर्दशी को मल्लिकार्जुन मेला किस जनपद में आयोजित होता है? ऑप्शन है आपका पिथौरागढ़, चंपावत, पौड़ी गढ़वाल या बागेश्वर। दोस्तों जो आपका उत्तराखंड राज्य में चतुर्दशी को जो मल्लिकार्जुन में मेला लगता है आपका, ये कहाँ पर लगता है? आपका पिथौरागढ़ जनपद में लगता है। और पिथौरागढ़ में भी अगर हम बात करेंगे तो कहाँ पर? अस्कोट में, अस्कोट में यह मेला लगता है। अस्कोट में जो है आपका मल्लिकार्जुन का मंदिर है और यहीं पर आपका मल्लिकार्जुन मेला लगता है। और जो मल्लिकार्जुन है आपका, ये आपका शिव मंदिर है। कौन सा? शिव मंदिर है। और मल्लिकार्जुन मेला कहाँ लगता है दोस्तों? पिथौरागढ़ के अस्कोट में लगता है। जो पिथौरागढ़ में जो डीडी हाट और अस्कोट है वहाँ पर ये आपका मेला लगता है दोस्तों। ठीक, जो आज, आज की वीडियो दोस्तों मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।